जय हिंद साथियों, नमस्कार। बहुत स्वागत है आप तमाम लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग विटामिन की चर्चा करेंगे। तो विटामिन का खोज कब तथा किसने किया, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। जैसे देख रहे हैं कि कब तथा किसने किया। तो ये विटामिन जो शब्द है, इसका खोज 1911 ईस्वी में फंक ने किया था। ये क्वेश्चन डील हो गया। उसके बाद ये विटामिन दो प्रकार के होते हैं, एक जल में घुलनशील विटामिन और एक वसा में घुलनशील विटामिन। तो जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं? तो जल में घुलनशील विटामिन बी एंड सी, यानी विटामिन बी और सी। वही अगर हम लोग जानेंगे कि वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं, तो इसका ट्रिक याद रखेंगे एडेक, A D E K, vitamin A, D, E और के। ये तमाम जो विटामिन है ये वसा में घुलनशील विटामिन है। तो जल में घुलनशील विटामिन बी और सी और वसा में घुलनशील vitamin vitamin A, D, E और के। अब जानेंगे कि हम लोग विटामिन के केमिकल नेम और उसकी कमी से होने वाली बीमारी। तो चलिए हम लोग चलते हैं कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या, उसकी कमी से होने वाली कौन सी बीमारी है। तो आप देख सकते हैं कि ये विटामिन ए का केमिकल नेम रेटिनॉल, इसकी कमी से होने वाली रतौंधी बीमारी। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन, इसकी कमी से berry berry. Vitamin B two, इसका रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन, इसका कमी से होने वाली बीमारी cheilosis. Vitamin B three nicotinic अम्ल, इसकी कमी से पेलाग्रा बीमारी। Vitamin B five pantothenic acid या अम्ल कहिए, इसकी कमी से चर्म रोग होता है, बाल सफ़ेद का हो जाना होता है। और विटामिन बी सिक्स, इसका केमिकल नेम पायरिडॉक्सिन, जिसका केमिकल नेम पायरिडॉक्सिन हुआ और चर्म रोग इसकी कमी से। उसके बाद आप देखेंगे कि विटामिन एच कभी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। विटामिन एच का केमिकल नेम बायोटिन और इसकी कमी से जो होता है वो बालों का झड़ना होता है। लास्ट में क्या है, विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, इसका केमिकल नेम, और तंत्रिका तंत्र में जो गड़बड़ियाँ होती है वो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, तो इसका केमिकल नेम साइनोकोबालामिन। तो चलिए इसी के साथ आप सबों को नमस्कार, फिर मिलते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के बीच।